उत्रप्रदेश के मैनपूर में 5 दिसंबर को होने वाले उपलोकसभा चुनाव को लेकर अकलेश यादफ के विधानसभा छेतर करहल में मुख्यमंत्री योगे आदतनाथ ने जनसभा को संबोधत किया चुनावी जनसभा को संबोधत करते हुए सपा पर जमकर निशाना साधा वही योगी ने शिफपाल यादफ को निशानी पर लेते हुए कहा कि अखलेश के चाचा शिफपाल यादफ की स्थिती पैंडूलम जैसी हो गई है समती जनता पांटी ने आपने देखरोओगा दोहजार चाभद में उपनर मत्री मोतीजी जो मंत्र देश को दिया था वास्तों में जो मंत्र है सबका साथ और सबक्या मुक्त प्रदेश इस बात की कवाई बेता है अब प्रदेश में कानूं प्रश्टा की बेतर इस बी इस बात की पुरिश्बात को प्रणाइब करता है और इसलिए भायों बेनों मैं आज आप सब काउखान करने के लिए आया हूँ आप सभी क्या बार्टी जन्ता पार्टी के प्रत्यासी रोग्रासिंग साथ्या जी के समर्थन में कमल चुना चिंड़ पर होड़ देंगे सभी लोग सेमत हैं किया तक मिरी आवाज चारी ये दोनों हाथ लागर के मद्या सुस्पिकरिये कहा तक